नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि 14 अगस्त सावन अधिक मास की इस शिवरात्रि पर यदि आप महादेव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो रात्रि 8 बजे से पूर्व ही आपको इस एक अचूक से उपाय को कर लेना है। पाँच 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 वाला यह नया उपाय पूजनीय पंडित जी ने अपनी श्री शिव महापुराण कथा में बताया है। इस उपाय के लिए आपको पाँच लौंग की आवश्यकता होगी। साबुत फूल वाले लौंग आपको ले लेने हैं। इसी के साथ में पाँच काली मिर्चों की आवश्यकता होगी, जो कि गोल और साबुत होना चाहिए। खंडित काली मिर्च का प्रयोग आप अपने उपाय में ना करें। इसी के साथ में पाँच कमल गट्टों की आवश्यकता होगी। कमल के यदि पुष्प मिल जाए तो आप वह भी ले सकते हैं और पुष्प ना मिले तो कमल गट्टे किसी भी पूजा की सामग्री की दुकान पर आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएँगे। इन सामग्रियों को लेकर आपको शाम के समय प्रदोष काल में महादेव के मंदिर चले जाना है। ध्यान रखिए, रात्रि आठ से पूर्व ही आपको इस उपाय को कर लेना है। तीनों सामग्रियों को लेकर आपको महादेव के मंदिर जाना है। सबसे पहले अपनी हथेली पर लौंग को रखें, सीधे हाथ की हथेली पर रखना है, कामना कहकर शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। फिर उसी प्रकार से काली मिर्चों को अपने बाएँ दाएँ हाथ की हथेली पर रखें और फिर महादेव पर अर्पित कर दें। इसी प्रकार से यदि कमल के पुष्प हैं या कमल गट्टे हैं, उन्हें रखें और शिवलिंग पर अर्पित कर दें। सच्चे मन से ग्यारह बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का उच्चारण कर अपनी कामना को महादेव से कहें। महादेव इस शिवरात्रि पर आपकी कामना को अवश्य ही पूर्ण करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।